कैसे नेपाल में पॉलिटिकल ट्रांजिशन हुआ, कैसे समय समय पर वहाँ पे सरकारें बदली, सत्ता का स्वरूप बदला, उस तरीके से फिर भारत नेपाल संबंध भी निर्धारित हुए। तो अगर हम भारत नेपाल में थोड़ा आपको हिस्टोरिकल बैकग्राउंड बता दें तो यानी 1950 के बाद 1950 से 1954 तक नेपाल का संबंध केवल भारत के साथ था। नेपाल के का संबंध केवल भारत के साथ था, लेकिन नेपाल में जो शासन की प्रणाली थी वो संवैधानिक राजतंत्र जैसी थी, यानी वहाँ पे राजा बड़ा महत्वपूर्ण था, ये पूरा सिस्टम था संवैधानिक, यानी वहाँ संवैधानिक राजतंत्र की व्यवस्था थी, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की जैसे इंग्लैंड में होती है वैसा शासन रहा। तो कहा जाता है कि प्रारंभ में भारत ने राजा के शासन का वहाँ विरोध किया था। भारत ने कहा था कि राजा का शासन वहाँ नहीं होना चाहिए, बल्कि एक संवैधानिक राजतंत्र की व्यवस्था होनी चाहिए। तो इसलिए कहा जाता है कई बार नेपाल के आंतरिक मामलों में भारत चूँकि शुरू से लोकतांत्रिक राज्य था, तो भारत ने प्रयास किया कि अगल बगल सारे राज्य लोकतांत्रिक होने चाहिए। अब इस प्रयास में कई बार हमारे पड़ोसी के साथ संबंध प्रतिकूल हुए। अब आप देखेंगे ये वो फेज था जो आज भारत और भूटान का है। इसे आईआर में कोई भी संबंध परमानेंट नहीं होता। आज हम ये तो नहीं कह सकते भूटान चीन के साथ संबंध नहीं बना लेगा। हमारे प्रयास हैं कि वो चीन के साथ संबंध न बनाए, तो हमारे सारे प्रयास में तो पड़ोसी देश के साथ वही मामला आएगा कि आर्थिक सहायता देना, तकनीकी सहायता देना। गुजराल डॉक्ट्रिन को हम सारे पड़ोसी देशों के साथ अप्लाई करते हैं। बस एक बात को ध्यान में रखना है कि सामरिक मुद्दों के साथ कोई समझौता करना नहीं। जब कई बार जब कई बार हम ये आलोचना करते हैं, आजकल होता नहीं कि 1950 की भारत नेपाल संधि की कई बार लोग आलोचना करते हैं कि बात ठीक नहीं थी, नेपाली कहते हैं कि यह संधि का पुनरावलोकन किया जाए, लेकिन ये संधि जिस समय हस्ताक्षर हुई थी उस समय कॉन्टेक्स्ट आप देखिए बिल्कुल अलग था। जिस समय भारत 1950 की भारत नेपाल संधि पे सिग्नेचर हुए थे उस समय तो पूरी नेपाल की सुरक्षा का दायित्व तो भारतीय सेनाओं का था।
उस समय तो नेपाल की सारी पॉलिटिक्स में भारत का बड़ा अहम रोल था और सही मायने में छोटे देशों को ये करना भी चाहिए। अगर मान लीजिए कोई छोटा देश है अपनी सेना रखेगा तो बिलावजह खर्च करेगा। हमारे पड़ोसी देशों में श्रीलंका ने पहले सेना पर बहुत खर्च नहीं किया, श्रीलंका, मालदीव। आज भी आप देखिए मालदीव कह रहा है भारतीय नौसैनिक वापस जाए। तो अगर हम मालदीव की सुरक्षा कर रहे हैं तो स्वाभाविक तौर पर ये मालदीव के लिए खतरा नहीं होना चाहिए। हमने पहले बता रखा है अगर हमारा पड़ोसी बड़ा पावरफुल आदमी है, इसका दो प्रकार का मैसेज है। एक तो जियो पॉलिटिक्स आर्गूमेंट लेंगे तो आपको डर लगेगा कि अगर वो आदमी पावरफुल है तो कल हमारा घर कब्जा कर लिया तो क्या होगा। अगर पावरफुल है उसने सिक्योरिटी गार्ड रखे हैं तो आपको ये सोचना चाहिए कि हमारे घर की सुरक्षा तो बिलावजह हो रही है, बिना एक पैसे खर्च हुए हो रही है। इसलिए मालदीव जैसे देश हैं भाई, अपने उनके पास कौन सा एयरफोर्स है, कौन नेवल है, वो तो हेलीकॉप्टर नहीं खरीद सकते। तो हमने अगर उनको मुफ्त में हेलीकॉप्टर दे दिया तो इसमें उनको आपत्ति नहीं होनी चाहिए। तो नेपाल के साथ भी ऐसा मामला था। नेपाल में पूरी आधारभूत संरचना से लेकर सारा विकास तो भारत ने ही किया था। राजा त्रिभुवन जो वहाँ के संवैधानिक राजा थे, राजा त्रिभुवन ने तो यहाँ तक कहा था कि वो चाहते हैं कि नेपाल का विलय ही भारत में हो जाए। लेकिन नेहरू बड़े सिद्धांति व्यक्ति थे। और देखिए नेहरू बड़े आधुनिक व्यक्ति थे, बड़े शांतिवादी, उनका स्वभाव बिल्कुल बड़ा आधुनिक किस्म का था। अब नेहरू का स्वभाव मतलब, जबकि आप देखेंगे हमारे यहाँ तो पॉलिटिक्स ऐसी किस्म की थी। और आज संयोग की बात है, नेहरू ने 1959 में वो झारखंड की यात्रा पे थे। झारखंड की यात्रा के दौरान एक आदिवासी महिला जो उस समय 16 साल की थी, बुधनी, उसको गले लगा लिया था। अब आदिवासी समुदाय में किसी महिला को गले लगाने का मतलब उसके साथ शादी कर लेना। अब बुधनी का जीवन ऐसा प्रभावित हुआ कि जनजाति महिला, जनजाति समुदाय ने यह कहना शुरू कर दिया ये नेहरू जी की पत्नी है, तो जो किसी की पत्नी होगी उसका विवाह कैसे दूसरे के साथ होगा। तो अब नेहरू की ये आधुनिक मानसिकता थी कि भाई किसी गले लगाने का मतलब स्वाभाविक सी बात है, कोई और सोलह साल की कोई बच्ची है तो नेहरू के लिए तो स्वाभाविक बात थी, लेकिन हमारे परंपरागत समाज में फिट नहीं होता था। इसलिए नेहरू तो चाहते थे कि नहीं, राज्य है, संप्रभु बना रहे, स्वतंत्र बना रहे, उसकी अपनी इच्छा रहे। और ये नेहरू का बिल्कुल अप्रोच ठीक था। भाई इतना बड़ा विशाल भारत देश था तो हम किसको किसको गले लगा लेते, बुधनी तक तो मामला ठीक था। वो भाई जो को अपने देश की कोई बच्ची है तो उसको तो ठीक था, लेकिन बाहर तो थोड़ा मामला गड़बड़ है। तो यहाँ तक मामला ठीक था 1950 तक। जब तक तो 1950 की संधि का कॉन्टेक्स्ट देखा जाए तो आपको बात समझ में आ जाएगी। अब 1950 की कॉन्टेक्स्ट को आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट निकाल के देखा जाए, और आप जानते हैं अगर पॉलिटिक्स करना है किसी भी चीज़ को आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट निकाल के देख लीजिए। कई बार आप देखेंगे बड़े सारे महाभारत पे, रामायण पे विवाद क्यों होता है, क्योंकि उस पूरे संदर्भ को हम ध्यान भूल गए, हमने उसी दो लाइन निकाल लिया आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट। कई बार हम किसी चीज़ की आलोचना अगर करनी हो सबसे अच्छा तरीका है दो लाइन पकड़ के और आधुनिक तरीके से उसकी आलोचना कर दीजिए कि भाई जिस समय लिखा गया, जिसके लिए लिखा गया, वो संदर्भ आप जानते नहीं, बता भी नहीं रहे।
और आप एक तरफी व्याख्या कर दे रहे हैं, इसलिए यहाँ पे प्रॉब्लम थी। लेकिन संयोग की बात है 54 के बाद यानी नेपाल में संवैधानिक राजतंत्र की व्यवस्था थी और केवल संवैधानिक राजतंत्र नहीं बल्कि वहाँ पे राजा राजा का बड़ा महत्व था और नेपाल दुनिया का एकमात्र हिंदू राज्य था। नेपाल बिल्कुल धार्मिक राज्य था। भारत ने वो तरीका नहीं अपनाया। भारत तो हम शुरू से सेकुलर स्टेट की बात हमने स्वीकार कर ली, नेपाल ने धार्मिक राज्य संवैधानिक राजतंत्र का तरीका अपनाया। लेकिन नेपाल की फॉरेन पॉलिसी में 1954 के बाद चेंज होने लगा। अब 1954 के बाद नेपाल ने भारत और चीन दोनों के साथ संबंध स्थापित किया, जिसमें उसने कहा समान दूरी का सिद्धांत, तो उसने कहा भारत के साथ भी संबंध होगा, चीन के साथ भी होगा। अब किसी संप्रभु राज्य को हम मना तो नहीं कर सकते, तो अतीत देखने पर इस प्रिंसिपल को हम भूटान के साथ भी कंपेयर कर सकते हैं। तो हमें पहले से तैयारी रखनी पड़ती है कि क्या ऑप्शन होगा, तो हम क्या इस तर, तरीके से हम क्या हमारे पास विकल्प रहेंगे। अब भारत और चीन के साथ नेपाल ने संबंध रखना शुरू कर दिया और कहा जाता है कि 62 के बाद जैसे भारत चीन का युद्ध हुआ, बड़ी घटना थी पूरे दक्षिण एशिया में। भारतीय फॉरेन पॉलिसी के लिए 1962 का वॉर ऐतिहासिक घटना थी, बड़ी घटना थी, जो आज भी हमारे विदेश नीति को कमोबेश प्रभावित करती है। 62 के बाद कहा जाता है कि नेपाल का झुकाव चीन के साथ ज़्यादा होने लगा। अब ये वहाँ पे संक्रमण आया, ये परिवर्तन आया और कहा जाता है कि इसके पीछे राजा की बड़ी शक्तियाँ थी, क्योंकि राजा को कहीं ना कहीं ये भय हुआ करता था कि भारत अगर नेपाल में लोकतंत्र नहीं रहा तो भारत लोकतंत्र का समर्थन कर देगा। तो अब या नेपाल को कह लीजिए मनोवैज्ञानिक सुरक्षा या मधेसी वाला एलिमेंट तो हमेशा था, क्योंकि नेपाल के अगर दृष्टिकोण से देखें तो नेपाल को कई बार ऐसा लगता है कि 40 परसेंट मधेसी कल के लिए अगर मांग कर दें तो भारत के साथ मिल जाएंगे तो नेपाल का अस्तित्व तो वैसे खत्म हो जाएगा। लेकिन ये अनावश्यक भय है जो कभी होगा नहीं। हम क्यों चाहेंगे भाई? आप याद रखिए, नेपाल या किसी भी देश के साथ हमारी दुश्मनी होने का एक ही कारण है, या तो हमसे वो हमारी सुरक्षा के लिए खतरा पैदा कर रहा हो या हमारे ऊपर प्रभुत्व स्थापित करने का प्रयास करे। इनमें दोनों कंडीशन नेपाल के साथ नहीं है। तो कई बार आप देखेंगे फॉरेन पॉलिसी में 1971 में इंडिया पाकिस्तान वॉर हो गया। हर क्षेत्रीय घटना यानी एक एक घटना दूसरे को सीधे प्रभावित करती है। 1971 में इंडिया पाकिस्तान वॉर हो गया, तो इंडिया पाकिस्तान वॉर में अब उस समय बांग्लादेश की आबादी महज छः करोड़ थी, यानी जो आज का पूर्वी पाकिस्तान है। और पूर्वी पाकिस्तान को उस आज़ादी में भारत की भूमिका आई, पहले नहीं थी लेकिन बीच में तो आई। अब इससे छोटे पड़ोसी देशों में ये भी लगना शुरू हो गया, इसलिए कई बार फॉरेन पॉलिसी में जब हम आक्रामक नीतियाँ अपनाते हैं तो उसका बड़ा दुष्परिणाम होता है।
तो 71 के बाद हमारे छोटे पड़ोसी देश को ये भी भय हो गया कि अगर भारत पाकिस्तान के साथ ऐसा कर सकता है तो हो सकता है हमारे साथ भी ऐसा कर दे। और कम से कम कुछ लोग तो भारत में ऐसा आह्वान करने लगे कि अब तो जो भी पड़ोसी इधर उधर करे उसको कूट काट के ठीक कर दो सब। तो 62 और 71 ये दोनों घटनाएं फॉरेन पॉलिसी को प्रभावित करती थी। इसलिए आप देखेंगे 74 में जब हमने 74 75 के बाद जब सिक्किम का विलय किया तो पाकिस्तान ने कहा भूटान और नेपाल तो अब तो अब तुम लोग तो गए, अगला नंबर तुम लोगों का होगा। जबकि ऐसा कोई भाई सिक्किम कंडीशन अलग थी, नेपाल कंडीशन अलग है, सिक्किम ने नेपाल से क्या मतलब है। लेकिन ये घटनाएं प्रभावित करती हैं विदेश में सभी को। अब आप देखेंगे धीरे धीरे नेपाल का, और 80 के दशक में, 80 का दशक ऐसा था, संयोग की बात है कि हमारे लगभग सभी देशों के साथ संबंध खराब हुए। ये पड़ोसी देशों के मामले में वर्स्ट फेज था। एक बात आप पोल साइंस में देखेंगे जो जीएस में नहीं है, कई बार पॉलिटिकल साइंस में क्वेश्चन हिस्टोरिकल भी पूछे जाते हैं कि 90 के बाद भारत अमेरिका संबंध बताइए, 2001 के बाद भारत अमेरिका संबंध बताइए। ये टाइटल कभी जीएस की नहीं होती। तो क्वेश्चन को इतने बारीक तरीके से, मैं बार बार कहता हूँ, क्वेश्चन को इतने बारीक तरीके से देखिए आपको पता चल जाए कहाँ किस अप्रोच से पढ़ना है, कहाँ एग्जामिनर क्या अपेक्षा रखता है। क्योंकि विषय में कई बार सैद्धांतिक अपेक्षा एग्जामिनर की होती है, जीएस में नहीं। जीएस में आज तक हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को लेकर कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया है। अपने पेपर को उठा के देखिएगा, भारत अमेरिका के साथ है कि 2000 के बाद क्या चेंज आया। तो संयोग की बात है, 80 का वो दशक जहां हमने दक्षिण की स्थापना की, 80 का दशक नेपाल के साथ भी हमारा संबंध खराब हुआ, पाकिस्तान चीन के साथ तो ऑलरेडी खराब ही खराब थे, श्रीलंका के साथ भी खराब हुआ। और संयोग की बात है, जिस बांग्लादेश के मुक्त में हमने अपना योगदान दिया था उसके साथ भी हमारे संबंध प्रतिकूल हुए। अब ये बड़ा चैलेंज होता है फॉरेन पॉलिसी में, अगर आपके संबंध एक के साथ खराब है तो चैलेंज है, दो पड़ोसी के साथ खराब है तो और चैलेंज है, सबके साथ खराब है फिर तो मतलब इससे बड़ा कोई चैलेंज हो ही नहीं सकता। तो अलग अलग कारणों से 1980 के दशक, इसीलिए कभी दक्षिण की बात आए तो हमारा नेपाल के साथ संबंध क्यों खराब हुआ? क्योंकि भारत और नेपाल का मुद्दा पारगमन रास्ते पर आ गया, और पारगमन मार्ग से भी बड़ा, पारगमन रास्ते से भी बड़ा मुद्दा, ट्रांजिट रूट से भी बड़ा मुद्दा आया नेपाल की। थोड़ा सा नेपाल तो लगातार इधर उधर कर रहा था। नेपाल ने क्या किया, नाइनटीन एटीज़ के डिकेट्स में चाइना से हथियार मंगाए, चाइना से हथियार मंगाए, जबकि 1950 में भारत और नेपाल के बीच संधि हुई थी और 1950 की संधि में कहा गया था, ये कहा गया था कि नेपाल की सुरक्षा का दायित्व तो भारत का है और नेपाल जब भी किसी राज्य से हथियार मंगाएगा, वेपन्स मंगाएगा, वो भारत से परामर्श करेगा।
वो भारत से पूछेगा तभी किसी राज्य से हथियार मंगाएगा। अब इसी बात को चूंकि पहले तो नेपाल की पूरी सुरक्षा का दायित्व India का था, अब किसी 1950 की भारत नेपाल संधि में यह प्रावधान कर देना कि नेपाल दुनिया में कहीं से वेपन्स मंगाएगा भारत से पूछेगा, तो आलोचकों ने कहा भाई ये कौन सी बात है, हम तो संप्रभु राज्य हैं, स्वतंत्र राज्य है। अब हम जब अगर India कोई वेपन्स मंगाता है तब तो किसी देश से नहीं पूछेगा, नेपाल क्यों पूछे? तो लोग उनका ये संप्रभुता खिलाफ है। और देखने में बात अजीब सी लगती थी, लेकिन हकीकत का मुद्दा था कि नेपाल की पूरी सुरक्षा का दायित्व तो हमारा था और नेपाल के लिए जब भी कोई वेपन्स आता कोलकाता पत्तन से होके आता, तो रास्ता तो हमारे भारत की ज़मीन से होके तो नेपाल के पास वेपन्स जाता, तो वो वेपन्स कहाँ यूज़ कर दिया था उसका क्या पता था, इसलिए ऐसे प्रावधान थे। अब नेपाल को इस बात पे आपत्ति आने लगी, हर पाँच साल में पारगमन रास्ते का समझौता होता है, उस पर नेपाल को आपत्ति आने लगी। तो यहाँ नेपाल के साथ संबंध खराब हुए, एटीज़ का डिकेट्स था। और बांग्लादेश के साथ संबंध खराब इसलिए हुए कि बांग्लादेश ने पानी का मुद्दा उठा दिया। श्रीलंका के साथ श्रीलंका के साथ तो हमने ब्लंडर कर दिया, बिला वजह वहाँ पे शांति सेना वगैरह भेजने का मतलब नहीं बनता था, लेकिन वो हमने भेज दिया तो श्रीलंका के साथ संबंध खराब हो गए। चाइना पाकिस्तान के साथ संबंध हमेशा से खराब थे। भूटान इस मामले में हमेशा एक्सेप्शन रहा है। भूटान के साथ हमारे संबंध कैसे हैं? एवरग्रीन। भूटान के साथ हमारे संबंध अच्छे रहे हैं, बाकी के साथ संबंध तो गड़बड़ाए। तो एटीज़ का डिकेट्स तो वैसे बड़ा ही कोलाहल भरा था, लेकिन 1990 के बाद, यानी 1990 के बाद क्या हुआ? 1990 के बाद दुनिया में उदारीकरण, भूमंडलीकरण, भारत की अर्थव्यवस्था खस्ताहाल, पूरी दुनिया बदल गई। अब भारत इस कंडीशन में नहीं था कि वो किसी देश को सहायता दे सके, लेकिन नेपाल में संवैधानिक लोकतंत्र पहले था, हिंदू राज्य संवैधानिक राजतंत्र पहले था। अब नेपाल में पहली बार संवैधानिक राजतंत्र के साथ बहुदलीय शासन स्थापित हुआ। पहली बार नेपाल में संवैधानिक राजतंत्र के साथ बहुदलीय लोकतंत्र की स्थापना हुई। हिंदू राज्य वो भी, भी था, लेकिन पहली बार अभी अभी वहां पे मल्टी पार्टी सिस्टम नहीं था, बहुदलीय व्यवस्था पहली बार आई 90 के बाद। लेकिन हिंदू राज्य वो अभी भी था। और इसका मतलब है इसके पहले नेपाल में लोकतंत्र कैसा था? वो पंचायती, ये कहते हैं कि जैसे पंचायती डेमोक्रेसी। अब पंचायती लोकतंत्र का मतलब अजीब सा सिस्टम वहाँ पे था, भाई छोटा दो करोड़ की आबादी वाला देश है तो वहाँ पे शासन एकात्मक ही था। तो पंचायती लोकतंत्र का मतलब है कि वहाँ के गांव के लोगों का चयन, फिर तालुका पंचायत, इन सब के सदस्य मिलकर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का चुनाव कर लेते थे।
तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के चुनाव के लिए वैसा वोटिंग नहीं होती थी जैसा हमारे यहाँ होती है। तो पंचायत का चुनाव एक तरीके से पार्लियामेंट का चुनाव परोक्ष रूप में हो जाता था कि मान लीजिए पंचायती लोकतंत्र अगर भारत में लागू किया जाए तो कैसा होगा कि भारत में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का चयन करने के लिए पंचायत के सदस्य, ब्लॉक के सदस्य, नगर पालिका के सदस्य, इनका चयन कर लें तो क्या कहलाएगा? पंचायती लोकतंत्र। अब उस पंचायती लोकतंत्र को हटाकर बहुदलीय लोकतंत्र की स्थापना कर दी गई। अब जहां से बहुदलीय लोकतंत्र आया, यहीं से नेपाल की समस्या शुरू हुई। अब आप देखेंगे, इसलिए लोकतंत्र अपना लेना एक अलग बात है, स्टेबल बना लेना और अलग बात है। अब यहीं से नेपाल की सारी खामियां शुरू हुई, सरकार अस्थायी बनी, क्योंकि वहाँ के पॉलिटिकल सिस्टम में जो मूल पार्टी है नेपाली कांग्रेस, साम्यवादी दलों में अभी तीन धड़ा हो गया है, पहले दो ही था, यानी नेपाली कांग्रेस, सॉरी नेपाली, नेपाली मार्क्सवादी लेनिनवादी, नेपाली मार्क्सवादी लेनिनवादी, ये यहाँ का जो लेनिनिक, नेपाली कम्युनिस्ट पार्टी थी, और ये कौन है? साम्यवादी दल है। तो साम्यवादी का पहला धड़ा क्या था? मार्क्सवादी लेनिनवादी। फिर जो नेपाली साम्यवादी का दूसरा धड़ा था माओवादी। अभी तो माओवादियों में डिवीज़न हो गया है। उसके बाद मधेसी लोकतांत्रिक मोर्चा, ये तो मेजर पार्टीज़ हैं, उनके में भी बड़े डिवीज़न है। अब तो मधेसी पार्टी में भी कई डिवीज़न हो गए हैं। मधेसी लोकतांत्रिक मोर्चा। अब नब्बे के बाद, इसलिए आप देखेंगे नब्बे के बाद दुनिया में उदारीकरण, भूमंडलीकरण, लेकिन नेपाल में गठबंधन की सरकार, तो नेपाल में कोई आर्थिक विकास नहीं हो पाया और नेपाल धीरे धीरे गरीबी होता चला गया। और आप जानते हैं जहाँ गरीबी आएगी मार्क्सवादी वहाँ बड़े प्रभावी होंगे। अगर भाई जहाँ गरीबी आएगी वहीं तो आप कहेंगे सबको समान बना देंगे, सबकी स्थितियाँ समान कर देंगे। अब नेपाल में माओवाद का प्रभाव बढ़ने लगा। अब वो नब्बे का वो समय था, उदारीकरण, भूमंडलीकरण, नब्बे के बाद संयोग की बात है भारत में ही माओवाद का बड़ा प्रभाव बढ़ा। और भारत में जहाँ माओवाद का प्रभाव बढ़ा वो अलग अलग क्षेत्र आ गए। माओवाद की शुरुआत तो ही पश्चिम बंगाल से, लेकिन भारत में माओवाद का विस्तार कहाँ होने लगा? आंध्रा, महाराष्ट्र, ऐसे ऐसे क्षेत्रों में माओवाद का विस्तार होने लगा जो कि पहले भारत के माओवाद के विस्तार में थे ही नहीं। और 79 के बाद चाइना में माओवाद जैसी कोई चीज़ रही नहीं।
79 में चाइना जहाँ से माओ था, डेंग शाओपिंग ने बाजारवाद उदारवाद अपना लिया। उसी बाजारवाद उदारवाद के खिलाफ हमारे भारत में बड़ा हंगामा हुआ। और आप याद रखिए, माओवादी या कम्युनिस्ट पार्टी का जो मेन फिलॉसफी है, चाहे भारत में हो चाहे दुनिया में कहीं भी हो, ये इस लोकतांत्रिक ढांचे को मानते ही नहीं। कहीं भी माओवादी शासन होगा, इसका मतलब फिर आप कहेंगे भारत में चुनाव तो लड़ते हैं, तो चुनाव लड़ते हैं उनकी मजबूरी है, ये उनका शॉर्ट टर्म गेम है। उनका लॉन्ग टर्म गेम क्या है? संविधान को ध्वस्त करना है, ये सब दलों को ख़त्म करना है, चाइना का मॉडल लाना है, एक दलीय शासन लाना है और एक दलीय शासन के अनुसार राज्य का सारी व्यवस्था पर नियंत्रण करना है। ये उनका स्वाभाविक रूप में ये उनका एग्जाम्पल है कि वो इस तरीके से शासन को चलाना चाहते हैं, वो इस तरीके से शासन को चलाना चाहते हैं। इसलिए वो तो हमेशा चाहते थे कि इस सिस्टम को ध्वस्त किया जाए। अब इसीलिए एक कोई उदारीकरण, भूमंडलीकरण में और स्वाभाविक रूप में नेपाल में इन्वेस्टमेंट कौन करता? जब आप इसलिए कल मैंने बताया था, अगर पॉलिटिकल सिस्टम अनस्टेबल रहेगा तो आर्थिक विकास का पीछे जाना अपने आप तय है, वो किसी भी देश में आप देख लीजिए। आप भाई राष्ट्र का व्यक्ति के साथ देख लीजिए, व्यक्ति अगर अनस्टेबल है, व्यक्ति की अनस्टेबिलिटी कैसे आती है? कई बच्चों को आप देखते नहीं, आप कभी मिले क्या तैयारी कर रहे हो इस एग्जाम का, फिर छः महीने यार हमने सोचा थोड़ा इसको कर लेते हैं, फिर छः महीने यार हमने सोचा दोनों बेकार था, वो मेरा दोनों निर्णय गलत था, अब इस पर कर लेते हैं। ये क्या है? इनस्टेबिलिटी व्यक्ति में भी नहीं होनी चाहिए। कई बार आप देखते हैं व्यक्ति बड़ा अनस्टेबल होता है, वो छः छः महीना एक विषय पढ़ रहा है, उसके बाद छः महीने का पता नहीं गलत तो निर्णय नहीं किया क्या, फिर अगला भाग रहा है। ये इनस्टेबिलिटी है, व्यक्ति की इनस्टेबिलिटी व्यक्ति को परेशान करती है। एक बार अगर हाथ में कोई लक्ष्य ठान लिया तो या तो कोई लक्ष्य लीजिए मत, तो लीजिए तो उससे हटिए मत। तो कई बार ऐसा राष्ट्र के साथ भी होता है, व्यक्ति के साथ भी होता है। तभी यहाँ पे मामला बिल्कुल चेंज किया गया कि अब तो अब लेकिन नेपाल तो है तौबा करने लगा, ऐसी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी या इकोनॉमी बर्बाद, और उसके बाद माओवादी और प्रभावी होने लगे, नेपाल में हिंसा होने लगी, अंततः वहाँ पे फिर से आपातकाल लागू करना पड़ा। और उसी बीच में एक बड़ा हंगामेदार मामला हुआ, नेपाल के एक युवा राजकुमार ने फिल्मी अंदाज में सारे परिवार के लोगों की हत्या कर दी। अब वो कारण पता नहीं चल पाया कि आखिर में उसने सारे परिवार के लोगों की हत्या क्यों कर दी, लेकिन मामला सब गड़बड़ा गया। लेकिन नेपाल का महत्व तो भारत के लिए रहेगा। यही उस समय था जब भारत के विमान का हाईजैकिंग नेपाल से हुई थी। तो नेपाल अगर अस्थिर हो रहा है तो नेपाल के लोग कहाँ भाग के आएंगे? भारत। नेपाल अगर अस्थिर हो रहा है तो नेपाल के जो आतंकवादी संगठन है, उग्रवादी संगठन है, वो बेस बना के भारत में काम करेंगे। नेपाल अगर अस्थिर हो तो ड्रग ट्रैफिकिंग खुली सीमा है, खुली सीमा के फायदे भी हैं और खुली सीमा घाटे भी हैं। तो नेपाल की अस्थिरता सीधे भारत को प्रभावित करेगी, नेपाल की स्थिरता भी भारत को प्रभावित करेगी। तो जब नेपाल अस्थिर होगा तो नेपाल में भूकंप आता है तो लाखों लाख नेपाली इधर चले आते हैं।
जितने जितने तस्कर होते हैं, जितने उग्रवादी लोग होते हैं, वो भाग चले जाते हैं नेपाल में। और माओवाद भारत में अगर स्टेबल बहुत दिन तक रहा तो उसमें नेपाल का इनडायरेक्ट सपोर्ट बहुत बड़ा रोल था उसका। इसलिए वहाँ पे प्रचंड का मुख्य प्रधानमंत्री हो जाना, वहाँ मार्क्सिस्ट का प्रधानमंत्री होना भारत के लिए झटके की बात है ये। भारत के लिए कंफर्टेबल पोजीशन नहीं है ये। लेकिन पड़ोसी है तो पड़ोसी के साथ अपने संबंध बना के रखते हैं। अब फिर इसी कसमकस में नेपाल में आपातकाल लगा, फिर प्रॉब्लम आई और माओवादियों ने ऐसा प्रॉब्लम किया, माओवादी न सरकार को चलने दे रहे थे और न सरकार को रुकने दे रहे थे। अब इसे मध्यस्थता करने के लिए हमारे यहाँ डॉक्टर कर्ण सिंह को भेजने का प्रयास किया गया। फिर बाद में सीताराम येचुरी गए, प्रचंड सीताराम येचुरी क्लासमेट थे जेएनयू में। तो सीताराम येचुरी ने कहा, अरे भाई प्रचंड क्या करना चाहते हो यार, न तुम सरकार चलने दे रहे हो न चलाने दे रहे हो। एक बात याद रखिए, कभी भी माओवादी सरकार चलाने में हिचक हिचकते क्यों हैं? आप याद रखिए, छात्र होना सबसे अच्छा है। क्यों? हम सबकी आलोचना कर देते हैं, ये मेरे पिता खराब है, मेरे टीचर खराब है, मेरी व्यवस्था खराब है। जब एक बार आप पिता बनेंगे तब को लगे हाँ यार तो बड़ा मुश्किल काम है ये, तो सब सब बच्चों को संभाल लेना। यही विचारधारा में हर जगह होता है। जब तक आप पॉलिटिकल सिस्टम के बाहर हैं तब तक पॉलिटिकल सिस्टम खूब आलोचना करिए। तो माओवादियों के साथ ये चैलेंज हमेशा रहा है या किसी व्यक्ति के साथ। व्यवस्था का विरोध करना बहुत आसान है, जब व्यवस्था में आप आ जाएंगे तो भाई ये बताइए, माओवाद के शासन में आने से नेपाल के संसाधन बढ़ जाएंगे, नेपाल का भूभाग बढ़ जाएगा, नेपाल की इकॉनमी बढ़ जाएगी, इसमें तो कोई चेंज नहीं आएगा। तो न नेपाल का भूभाग बढ़ेगा, न इकॉनमी बढ़ेगी, न संसाधन बढ़ेगा। तो आप ऐसा सत्ता में आकर आप कौन सी जादू की छड़ी चला देंगे? वो तो हो नहीं पाएगा। इसलिए ये बहुत डरते हैं कि सत्ता में शामिल होया जाए ना होया जाए। इसलिए आप देखेंगे माओवाद का निर्माण हुआ क्यों, भारत में ही माओवाद क्यों आया? जब सीपीआई और सीपीआई एम शासन में आ गए तो उनकी भी पॉलिसी कमोबेश वही थी जो बाकी दलों की थी। तो आप इस आधार पर कैसे अलग कहेंगे हमारा अलग स्वभाव था? भाई आप आए थे सामाजिक न्याय के लिए, सत्ता के विध्वंस करने के लिए, जैसे सत्ता के पार्ट बने आप वही व्यवहार कर रहे हैं। इसलिए इन्होंने जानबूझकर माओवाद का एक संगठन बनाया कि गली मोहल्ले में क्रांति होती रहेगी और सत्ता में हम भाग, हमारी भागीदारी रहेगी। तो माओवाद और कम्युनिस्ट पार्टी के बीच में वही रिलेशन है जो आरएसएस और बीजेपी के बीच में है। ये कोई छुपी बात थोड़ी है, ये किसी माओवादी से पूछे बिल्कुल बताएगा वो, सिद्धांत यही है इनका। अब माओवादी ने शासन चलाने दे रहे थे, शासन भाग क्यों नहीं ले रहे थे कि शासन भाग लेंगे पोल खुल जाएगी। भाई शासन भाग लेंगे फिर नेपाल में कौन सा करिश्मा कर देंगे? प्रचंड प्रधानमंत्री तो है इस समय। इस देश में अभी पिछले छः सात सालों में साम्यवादी ही तो नेपाल के प्रधानमंत्री हैं। अब साम्यवादी नेपाल के शासन में है तो कौन सा नेपाल में करिश्मा हो गया? इसलिए राष्ट्र को आगे बढ़ाने के लिए कोई पार्टी बढ़ा देगी अचानक, कोई इसके पास जादू की छड़ी तो है नहीं। इसलिए बड़ा कसमकस हुई और नेपाली लोगों ने कहा नहीं, अब हमें एक ऐसा संविधान बनेगा तब हम शासन में आएंगे। और अब उनसे कहा बताओ कैसे संविधान बनेगा कि चीन जैसा। नेपाली कांग्रेस ने कहा हरगिज नहीं। मधेसियों ने कहा नहीं नहीं, हम चीन जैसा संविधान मानेंगे नहीं, ये सिस्टम नहीं चलेगा।
तो माओवादी उनका कोई बात नहीं है, हम ज़्यादा लोकतांत्रिक हो रहे हैं। अब देखो नेपाल में एक नया शासन आएगा 2015 के बाद नेपाल में फिर नया शासन आया, पहले नया शासन आया, नब्बे के बाद फिर नया आया, दो हज़ार पंद्रह के बाद नया आया। इस मामले में कम से कम हम तो ठीक थे कि उन्नीस सौ सैंतालीस में एक ही बार नया कर लिया, उसी बात पे सहमति है। कुछ कुछ लोग बीच में फुदकते रहते हैं कि हिंदुत्व राज्य, ये राज्य, वो राज्य, सबको मार के बैठा हो। अरे भाई एक बार हमने तय कर लिया रास्ता तो बार बार क्या हौच पौच कर रहे हो? वो सबसे सटीक सिस्टम है, रोज ही रोज हल्ला मचाते रहोगे। अब माओवादी कौन सा संविधान लेकर आ रहे हैं? अब सारे दलों के बीच वार्ता हुई, माओवादी भी आए, और माओवादियों को हमेशा डर लगता था यार सत्ता में तो आ रहे थे, बड़े बड़े वादे किए थे, चुनाव जीत पाएंगे नहीं, चुनाव जीत पाएंगे, फजीहत हो जाएगी। तो माओवादियों ने ऐसा इंतजाम किया जिससे चुनाव जीत पाएं, इसीलिए वहाँ की चुनाव प्रणाली में लिस्ट सिस्टम का प्रयोग किया गया। ये माओवादियों की बात थी, वहाँ संघात्मक शासन लाया गया। दो करोड़ की आबादी में संघात्मक शासन क्या जरूरत है? पॉलिटी अगर हम पढ़ेंगे, जिन लोगों ने पढ़ा होगा या नहीं पढ़ा होगा, अरे भाई संघीय शासन वहाँ आता है जहाँ बहुत बड़ा विशाल देश हो, जनसंख्या बड़ी हो। ठीक है, नेपाल में विविधता हो सकती है, विविधता तो बहुत सारे देशों में होती है। अब उसी कारण से संघात्मक शासन अपना लिया है तो अजीब सी बात है। लेकिन नेपाल ने कौन सा नया शासन अपनाया? अब राजा को हटा दिया, राजा को हटा दिया। देखिए ये सब सिंबॉलिक लड़ाई है। रा, भाई राजा को हटा देना तो भाई साम्यवाद, राजा को हटा देने से साम्यवाद आ जाएगा। राजा को हटाया नहीं गया, उनको बिल्कुल दड़बे में बंद कर दिया गया, बिजली काट दी गई। देखिए एक ब्रिटेन है, ब्रिटेन ने राजा को हटाया लेकिन उनके सिंहासन को नहीं हिलाया। आज भी ब्रिटेन में देखिए ये लोकतंत्र, ये ब्रिटेन से लोकतंत्र सीखने की बात है। भाई लोकतंत्र में रिवेंज थोड़े होना चाहिए, राजा को दड़बे में रख के क्या कर लेंगे। और हमारे यहाँ तो राजा महाराजा नेपाल के लोग सबके साथ अच्छे संबंध थे, नेपाल के महाराजाओं के हमारे राज परिवार के साथ बाकायदा वैवाहिक संबंध थे। तो अब नेपाल में क्या आया? राजा हटा दिया गया। अब नेपाल में आया लोकतांत्रिक गणतांत्रिक शासन। अब लोकतांत्रिक गणतांत्रिक जैसे हमने कह दिया, 2015 के बाद नया नेपाल। अब उम्मीद है कि 2015 के बाद फिर से कोई नयापन नहीं आएगा इसमें। 2015 के बाद नया नेपाल, लोकतांत्रिक गणतांत्रिक। अब अगर हमने लोकतांत्रिक गणतांत्रिक कह दिया तो क्या ये बात अलग से बताने की आवश्यकता है कि वहां राजा नहीं रहेगा? गणतंत्र का मतलब है राजा की समाप्ति, गणतंत्र का मतलब है राजा की समाप्ति। और पंथ निरपेक्ष शासन का मतलब है हिंदू धर्म अब नेपाल का शासन नहीं रहेगा, अब नेपाल एक सेकुलर स्टेट रहेगा। ये भी नेपाल में बड़ा जबरदस्त चेंज था। तो लोकतांत्रिक गणतांत्रिक शासन हो गया, राजा खत्म हो गया। उसके बाद संघीय शासन, ये अपने आप में दिलचस्प प्रयोग था, संघीय शासन।
अब नेपाल ने कहा संघात्मक शासन होगा, और अब नेपाल का संविधान बना, बड़ा अच्छा फैनफेयर हुआ, बड़ी अच्छी बात हुई। एक बात आप याद रखिए, लोकतंत्र चला लेना इतना आसान नहीं है। जैसे आप देखेंगे हमारे यहाँ तो लोकतंत्र है, हर तीसरे साल एक मांग होता रहता है, नया राज्य बनाओ, नया राज्य बनाओ। बट डेमोक्रेसी में जब आप अधिकार देते हैं, चैलेंजेस भी नए किस्म के आते हैं। और एक तरफ लोग, एक तरफ नेपाल में ये नया शासन लग क्या रहा था, उसके बाद मधेसियों से पूछा गया, मधेसी भाई ये बताओ ये शासन तो हमें मंजूर है? उनका बिल्कुल मंजूर नहीं है। तो उनसे पूछा क्या लाना चाहते हो, हिंदू राज्य लाना चाहते हो कि राजा का शासन लाना चाहते हो, क्या लाना चाहते हो? मधेसियों ने कहा लाना ये चाहते हैं कि हमें दो राज्य मिले। और आज तक आप नेपाल कसमकस देखेंगे, अब संघीय शासन बनाएंगे तो आपको याद रखिए संविधान में जितनी विशेषताएं नेपालियों ने शामिल की वो तो रातों रात हो जाएगा। एक ही चीज़ आप जमीन पे, भाई आपने कह दिया देश सेकुलर है, अब सेकुलर है नहीं है ये कागजी बात है। आपने आपने राजा को हटा दिया, राष्ट्रपति का निर्वाचन हो जाएगा, ये भी बहुत आसान है। सबसे इसमें टेढ़ा मामला था संघीय शासन लागू करना। अब संघीय शासन लागू करेंगे तो राज्य की सीमा तय करनी पड़ेगी, राज्य की संख्या कितनी होगी, राज्य की, अरे भाई संघीय शासन का मतलब है नेपाल में राज्यों का निर्माण करना पड़ेगा। राज्यों का निर्माण करेंगे भूभाग खींचना पड़ेगा, भूभाग खींचना पड़ेगा, नाम तय होंगे। आज तक नेपाल के सात राज्यों के नाम तय नहीं है, ये सोचिए विवाद है। 2023 की बात हम कर रहे हैं। वहाँ के संविधान के राज्यों का नाम क्या है? राज्य नंबर एक, राज्य नंबर दो, राज्य नंबर तीन। जैसे आपके घर में कुछ बच्चे पैदा हों, उनका लल्लू नंबर एक, लल्लू नंबर टू, लल्लू नंबर थ्री। आप कहेंगे अजीब सी बात है, ये कौन सा नाम होता है क्या? कहाँ ऐसे ही नाम रखेंगे हम। न तो आज तक नाम तय है, न ज्योग्राफी तय है। और जब ज्योग्राफी तय भी हो गई तो माओवादियों ने कहा, और नेपाल में राज्य बना कैसे? देखिए अब इनकी दुविधा देखिए। अब यह हो गया सात राज्य बनेगा तो नेपाल में सात राज्यों का भूभाग तय कैसे किया जाए? हमने अगर पहले आपको नेपाल की ज्योग्राफी दिखा दी है, नेपाल का जो भौगोलिक डिवीज़न होता है वो इस तरीके से है। अगर मान लीजिए कि नेपाल का मैप तो हमने आपको दिखाया भी है, अगर इस तरीके का नेपाल है तो नेपाल का जो भौगोलिक डिवीज़न होता है वो इस तरीके का है। ऊपर वाला पार्ट क्या है? हिमालयी, ऊपर का पार्ट हिमालय है, फिर उसके बाद नीचे का पार्ट तराई और मैदानी है। तो राज्य का निर्माण कैसे किया जाए? वर्टिकल किया जाए, हॉरिजॉन्टल किया जाए? भाई भौगोलिक रूप में जो नेपाल का विभाजन है वो हॉरिजॉन्टल दिखता है, मतलब यहाँ पहाड़ के राज्य हो जाए, यहाँ तराई के, फिर मैदान के। लेकिन आप याद रखिए अगर इस हिसाब से राज्य का निर्माण बनेगा, मधेसियों को तीन राज्य मिल जाते और मधेसियों को तीन राज्य मिल जाते तो नेपाल में आंतरिक सुरक्षा के कहीं भाग न जाए। भागे होंगे हैं नहीं, लेकिन उनको मन में डर रहता है।
इसलिए नेपाल में राज्य का निर्माण कैसे किया गया? इस तरीके से राज्य का निर्माण किया गया। जो नेपाल में राज्य का निर्माण किया गया इस तरीके से, पहला राज्य बना, फिर दूसरा बना, तीसरा, फिर चौथा, पांचवा, यही मधेसियों को मिला। मधेसी को एक राज्य मिला। और यानी एक ही राज्य में पहाड़ी क्षेत्र भी है, एक ही राज्य में मैदानी क्षेत्र भी है, एक ही राज्य में तराई क्षेत्र भी है। यहाँ तक कि परिसीमन को लेकर बड़ा विवाद हुआ। पहली बार नेपाल के संविधान में लिखा गया परिसीमन जनसंख्या के आधार पर नहीं होगा, पहाड़ में लोग कम रहते हैं। अगर आप पहाड़ के आधार पर राज्य बनाओगे तो हमारे यहाँ ज़्यादा राज्य तो मधेसियों को मिल जाते और ज़्यादा राज्य मधेसियों को मिल जाते, तो नेपाल में हमेशा से भय था कि मधेसियों का शासन में प्रभुत्व न हो जाए। और ज़रा सोच के देखिए, साम्यवादी जो कहा करते हैं कि हम लोकतंत्र अपनाएंगे, सबको अधिकार देंगे, भाई साम्यवादियों के दबाव पे ही तो लिस्ट सिस्टम आया था और साम्यवादियों के दबाव पे ही संघीय शासन आया था। लिस्ट सिस्टम आएगा तभी तो सभी को रिप्रेजेंटेशन मिलेगा। लिस्ट सिस्टम के साथ खास बात क्या है कि कम से कम हर पार्टी कुछ ना कुछ सीट मिली जाएगी, कोई पार्टी नील पे नहीं जाएगी। तो उसका परिणाम क्या हुआ? लिस्ट सिस्टम का परिणाम हुआ कि नेपाल हमेशा से एक कसम में चला गया। नेपाल में कभी राजनीतिक स्थायित्व तो नहीं रहेगा, इसका सबसे बड़ा कारण उसका लिस्ट सिस्टम है। और दूसरी बात है, संघीय शासन में ऐसा माथाफोड़ी हुई, अब ये भी कहा गया था पंचायती राज आएगा, त्रिस्तरात्मक लोकतंत्र आएगा। मेरे दो, मेरे दोस्तों आप याद रखना, शासन कोई लगा दो जब तक इकोनॉमी ठीक नहीं है, और इकोनॉमी का शासन के साथ बड़ा ज़बरदस्त संबंध है। इसे नेपाल आज भी कसमकस में है। यद्यप राज्य का निर्माण अब वो उतना मुद्दा रहा नहीं, लेकिन जैसे नया संविधान आया साल भर तक फिर नेपाल त्रस्त, मधेसियों ने हंगामा किया, और जब मधेसी आंदोलन करते हैं तो ये भारत नेपाल सीमा प्रभावित हो जाती है। अब इसमें कुछ भी नेपाल क्या कहेगा, नेपाल की कोई समस्या होगी सीधा किसको ब्लेम करेगा? भारत। यही पूरी कहानी है।